नमस्ते विद्यार्थी मित्रों, हुँची धर्मेश, अने आजे आपड़े जोवानाशे तोरण आठनी अंदर, एकम कसोटी हिंदी नी तारीक सतर नौ बेजर बाविशना रोजे, जे एकम कसोटी लेवाई गईशें, एनुँ संपूना पेपर सोल्यूशन तमने अहीं आप सबसे पहले हम देखने की कोशिश करेंगे प्रश्ण एकम कसोटी हिंदी नी अंदर जीए, एकम कसोटी सप्टेम्बर नी अंदर जीए लेवाई गई, एनुँ आपड़े प्रश्ण एक में, कि प्रश्णों के उत्तर संक्सेप में लिखिए, किसी एक विपाग आपको लि वह जिसे चाहे उसे जीवन दे सकता है और जीवन ले भी सकता है, वह हर कर समयस्या को दूर करने के लिए समर्थ है, इसी तरह कभी इस्वर सरोपरी इस्वर को मानते हैं, तो इस तरह से हम अपने जो पहला प्रश्ण है, उनका जवाब इस तरह से हम उत्तर इस तरह से उसे हामित की ना समझी पर क्रोध भी आया हामित ने दादी से कहा कि रोटिया पकाते समय तुमारी उंगलिया चल जाती थी इसलिए मैं चिम्टा लाया हूं यह सुनकर बुटी अम्मा को क्रोध स्नेय में बदल गया हामित के त्याद सद्भाव और विवेग पर वो नियोच् तो इस तरह से हम वो लिखेंगे उसका अंसर उसके बाद हम तिसरा प्रशना देखेंगे सर्वदमन तपस्वी के कहाने पर सी शावन को छोड़ने रहा था तब तपस्वी ने दूश्यन से कहा की अब तुम्ही सी सावन को इसकी हाथ में से छुड़ाओं दूशियन के कहने पर सर्वदमन ने सिंसावन को छोड़ दिया था उसके बाद हम बह देखेंगे पहला प्रश्ण शुनिता विल्यम्स अन्य लड़कियों से अलग है विधान समझाए बह मैंसे हम दूसरा प्रश्ण का जवाब यहाँ पर जो उतर है वो देखेंगे कि देश में नव निर्मान के लिए आप क्या क्या करना चाहेंगे तो उसका हम उतर देखें तो देश के लिए अपने मुहले में एक मित्रमनल की स्टापना करूंगा जिसके माध्यम से साक्सरता का प्रसार किया जाएगा निर्धन परिवारों को विधियार्तियों के पाठिय पुस्तक दी जाएगी हम अपने मुहले में एक माचना ले खोलेंगे यहाँ बेटकर लोग अकबार पढ़ सकेंगे मन्डल की तरह से वुर्खसार ओपन किया जाएगा और समय समर पर आर्वग्यों सिबिर लगाए जाएगे तो इस तरह से हम जो ब में दुसरा प्रश्न का जवाब यहाँ पर जो उत्तर है वो हमने आंसर लिखा है आगे बढ़ेंगे हम को की तरफ प्रश्न नमबर एक है भीन-भीन धर्म के लोग प्रातना करने के लिए कहा जाते है तो हम देखेंगे कि प्रत्यक धर्म के लोग अपने अपने पुजास्तानों में प्रातना करने के लिए जाते है हिंदू मंदिर में मुसलमान मचिद में इसाय चर्च में, सीख गुरुद्वार में और पार्सी अग्यारी में प्रातना करने के लिए जाते हैं उसके बाद हम दूसरा प्रशन देखेंगे सुनिता विलियम्स ने अपने सपने कैसे साकर किये तो सुनिता ने अपने सपने कैसे साकर किये वो हम देखेंगे तो सुनिता को अंत्रिक्स में जाने की तीव रहिच्छा थी वो पाइलट बनने के बाद नासा जाने में सफल हुई अंत्रिक्स का गनान पाने के लिए उन्हें रूस रहना पड़ा रूस मतलब जो रसिया है वहाँ पर रहना पड़ा पूरी तयारी के लिए नो दिन पानी में भी रही उनका प्रसिक्षन आट साल में खत्म हुआ बाद में डिस्कवरी मिशन में सामिल भी हुई और 10 सेटमबर 2007 को अटलार्टिस अंतरिस यानमे स्पेस टेशन कुँची इस प्रकार सुनिता ने अपने साकार किये उसके बाद हम प्रश्न देखेंगे तिसरा प्रश्न भरत एकांकी में आपको कौन सा पात्र अच्छा लगा क्यो तो सबसे बहले हम देखेंगे तो भरत एकांकी में आपको सर्वदमन पात्र अच्छा लगा तो हम यहाँ पर लिखेंगे हमको सर्वदमन पात्र अच्छा लगा आपको ने लिखेंगे हम लिखेंगे कि हमको सर्वदमन पात्र अच्छा लगा क्यों लगा तो हम देखेंगे कि सर्वदमन असाधरन बालक है आईसरम की तपस्विनियों से सिह सावन को छोड़ देने के लिए समझा है पर वो उनकी बात नहीं मानता दुश्यन से वो जहराबी परिचित नहीं है फिर भी वो उनके कहने पर सिह सावन को छोड़ देता है उसकी सुरत भी दुश्यन की सुरत से मिलती है अपराजित नामक रक्षा सुत्र भी प्रमानित कर देता है कि सर्वदमन दुश्यन का ही पुत्र है इस बालक का पिता और पुत्र दोनों एक दुसरे से अनजान है फिर भी उन्हें बीच पत पिता पुत्र जैसी भावधारा बहने लगी तो इस तरह से हम उनका पात्र का हम लेखेंगे याँ पर इसके बाद हम डर की तरप आगे बढ़ेंगे पहला प्रश्न उठो धरा के अमन सपुतो कविता में कौन सी बात है जिनने तुम अपने जीवन उतारना चाहूंगे तो हम देखेंगे के मैं अपने देश को चाहूंगा मैं सरे देश वासियों को अपना मानूंगा मतलब सारे देश वासियों को अपना मानूंगा मैं अपने लिए नहीं बलकि देश के लिए जीऊंगा मैं मन लगा कर बढ़ूंगा और अपने गनान का देश की सेवा में उप्योग करूंगा मैं ऐसे काम करने के देश का गौरो बठाऊंगा मैं देश की रक्सा के लिए कभी पीछे नहीं हटूंगा तो इस तरह से हम लिखेंगे उसके बाद हम दूसरा प्रश्ण देखेंगे डॉक्टर कलाम की बच्पन की किसी खटना का वर्नन की लिखिये मतलब डॉक्टर जो कलाम हो गए अपज़ी अब्दूल कलाम जो हो गए उसकी बच्पन की कोई खटना का हमें वर्नन करना है तो देखेंगे हम उसका उतर कलाम जब पांचवीक अक्सा में थे तब कि एक कटना उन्हें याद है उनके सिख्षक की सिव सुब्रमनियम अईयर विध्यार्थयों को बता रहे थी कि कोई पक्सी कैसे उड़ता है वो विध्यार्थयों को रामेश्वर के समुद्र टट पर ले गए उके तो इस तरह से हम लिखेंगे उसके बाद हम देखें तो तीसरा प्रश्णों हामिद ने चिम्टा ही क्यों खरीदा वो कुछ और क्यों नहीं खरीदा उसने और कुछ क्यों नहीं खरीदा वो भी हम देखेंगे तो चिम्टा ही क्यों खरीदा तो उनका हम जवाब लिखेंगे हामित को लोहे की दुकान पर चिम्टा देखतर ख्यालाया कि दादी के पास चिम्टा नहीं है तबे से रोटिया उतारते समय उनकी उंगलिया जल जाती है चिम्टा से जाने पर मतलब चिम्टा ले जाने पर वे जरूर प्रसन होगी चिम्टा होने पर उनकी उंगलिया नहीं जलेंगी और घर में एक काम की चीज भी हो जाएगी खिलोने और मिठाया खरिदने में तो पैसे भी बरबादी है हम खिलोना जब खरिद देंगे, मिठाया जब खरिद देंगे तो पैसे की बरबादी हो जाएगी एसा कौन सोचता है हामिद तो एसा सोचकर हामिद ने और कोई चीज़ न खरीद कर चिम्टा ही उन्होंने खरीदा उसके बाद हम इह देखेंगे उसमें जो तीन प्रश्न है वो देखेंगे सबसे पहले तू अपनी नजर हम पर रखना एसा कभी क्यों कहते है इस्वर की इच्छा से ही दुनिया में हमारा चन्म हुआ है उसी की कृपा से हम प्राण मिले है हमारा जीवन उनके भरोसे ही है क्योंकि वह हमारा रखवाला है इसी तरह कभी इस्वर से हम पर अपनी कृपा द्रश्टी रखने के लिए कहते हैं चलो हम आगे बढ़ते हैं दूसरा प्रश्ण किसी भी देश के लिए सेना का क्या महत्वा है तो हम उनका उतर देखेंगे तो सेना किसी भी देश का अनिवारी अंग है सेना सत्रों के आक्रमन से देश की रक्सा करती है देश में कहीं वीद्रों होने पर सेना उसे दबाती है देश में आतंकवादी खुश आये हो और पूलिस उनसे निपटने में सक्सम ना हो तो सेना के जवान ही उनसे निपटने पर सेना उसे दबाती है देश में आदंगवादी घुसाय हो और पूलिस उनसे निपटने में सक्सम ना हो तो सेना के जवान ही उनसे निपटते हैं देश में कहीं भी सण बहाड या पुकम आये हो तो सेना संकट में पड़े लोगों को साहित्या करती हैं इसी प्रकार बहारी या भीतरी संकट में सेना ही दिश्वासियों की रक्सा करती हैं चलो हम तीसरा प्रशन देखेंगे दूशियन्त ने पूरुस वंसे जिवन की कौन सी दो रितिया बताई हैं तो सबसे पहले हम देखेंगे वो युवा वस्ता में महेलों में रखकर पुरुथवी की रक्सा और पालन करते हैं दूसरा रुद्धा वस्ता में वे तपसियों के आश्रम में रुक्सों के नीचे कुटी लगा कर रहते हैं मतलब कुटिया लगा कर रहते हैं ऐसा उसका उतर आएगा उसके बाद हम देखने के कोशन करेंगे प्रश्ण नमबर बे प्रश्ण नमबर एक हम यहाँ पर खतम होता है दूसरा जो प्रश्ण होता है सुचना अनुसार उतर दिखना है समानार्थी सब्द विरुधार्थी सब्द देकर उसका वाक्यों में प्रयोक करना है उसका समानार्थी सब्द भी लिखना है और उसका वाक्यों में प्रयोक भी करना है वाक्यों में प्रयोक हम अपनी तरह को से कर सकते हैं सबसे पहले हम देखेंगे निगोडी तो देखें यहाँ पर निगोडी है उसका जो उत्तर है उनका होता है अनाध दूसरा देखे तो सितल उसमें गरम होता है और गल्ले मिलना उनका जो उत्तर है ब्रेम से भेटना है तो इसमें तीन दिये गए है और तीनों का जवा उत्तर है और यहां पर दिया गया है आगे हम देखेंगे दूसरा प्रश्ण अब और को में सबसे पहले इसमें दिया गए है कि समनार्थी सब्द देखकर उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए तो पुरुथक है पुरुथक का जो आंसर होगा वो अलग होगा समनार्थी सब्द देखकर उसके वाक्य में प्रयोग भी करना है दिएगे सब्द में विरुदार्थी सब्द देखकर उसका वाक्य में प्रयोग करना है समझ तो उसका जो उतर आएगा वो ना समझ आएगा को देखे हम दिये गई मुहावर्य का अर्थ देखकर उसका बाक्ये में प्रियोग करना है बाका नहोंना तो उनका जो हम उतर देखेंगे चेराभी नुकसान consum नहोंना उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तिसरा तिसरा में अ देखेंगे आपदा उसका जो उतर है समनार्थी उसका हम देखे तो विपती होगी उसके बाद ब में देखे तो अवनती तो अवनती में होगी उनती उनती में उसमें क्या करना है विरुधार्थी सब्द देकर उसका व और वाक्यों के जो प्रयोग है, वो अपने आप बना सकते हैं। उसके बाद जो चौथा प्रशन हो है, वो हम देखने की अकोशित करें। तो सबसे फैल । रून है, तो यो समणार्थि सब्दो देखकर उसका प्रयोग करना है तो समनार्थी प्रश्न होगा देवू उसके बाद आश्रित तो अनाश्रित और उसके बाद एक सुत्र में परोना तो सबको साथ में रखना जो यहाँ पर दिये गए है उनके आंसर यहाँ पर हम ने लिखे उसके बाद हम पांचवा प्रश्न देखेंगे अ में आएगा 27 तो उसका जो उत्तर है ओकाद आएगी उसके बाद बाद देखे दीन तो विरुदार्ची सब्दा लिखना है मतलब रात होगी उसके बाद कर देखे तो बेड़ा पार लगाना उसका जो उत्तर है संकर से बचना हम आगे बैढेंगे प्रेशन नबर तीन की तरफ निमने लिखित एक वचन वाक्यों को बहुचन में परिवर्तित कीजिए मतलब जो एक वचन है यहाँ पर उसको हम बहुचन में देखने की कोशिश करेंगे उनका हम उतर देखेंगे किसी एक विबाग आपको लिखना था जो चार मारका उसका मारकिंग था अब सबसे पहले हम पहले देखें तो सबसे पहले यहाँ लिखा है मुझे लुटेरे का डर था तो हमें लुटेरों का डर था यहां मुझे की जगा पर हमें आए जाएगा और लुटेरे की जगा पर लुटेरों का आजाएगा उसके बाद लिखा है पक्सी ने उडान भरी तो पक्सी ओने उडान भरी क्योंकि बहुचन एक के साथ काफी सारे पक्सी है इसलिए पक्सियों ने उडान परी उसके बाद तीसरा प्रश्न देखेंगे उसने मुझे मिठाई दी तो यहाँ पर उसका उत्तर है उन्होंने हमें मिठाई दी उन्होंने हमें मिठाई दी उसके बाद हम देखें तो मैंने कविता लिखी तो हमने कविताये लिखी यहाँ पर मैंने है तो उसकी जगाँ पर आ जाएगा हमने कविताये लिखी उसके बाद हम बहर देखेंगे पहला यह मेरी किताब है तो यह हमारी किताब है यह हमारी किताब है ऐसा उसका उतर रहेगा दूसरा देखेंगे हम इसे लड़ू देदो इसे लड़ू देदो इसा उसका उतर आएगा तीसरा प्रश्ण सेटने नोकरों से पुस्तास की, कववह उडगया, कववह उडगया, तो कववे उडगये, कववे उडगये, ऐसा हम लिखेंगे, उसके बाद हम देखेंगे का तोता पिंजरे के अंदर बेठा है तो तोते पिंजरे के अंदर बेठे है बेठा है तो यहाँ पर बेठे है ऐसा हम लिखेंगे दूसरा प्रशन यह कारिय मुझसे नहीं हो सकेंगा तो उसका हम उतर देखेंगे तो यह कारिय हमसे नहीं हो सकेग उके एसा लिखेंगे मैं स्वयम चला जाऊंगा तो उसका उतर दखे हम स्वयम चले जाएंगे जोथा प्रश्न जंगल में आथी ने उत्पात मचाया तो जंगल में आथी ओने उत्पात मचाया हाथियों ने उत्पात मचाया मतलब ऐसा हम बहुवचन में लेखेंगे उसके बाद हम देखने के कौसिस करेंगे दर उसका एक देखेंगे द्रश्य देखने के लिए घर का दरवाजा खूल गया तो द्रश्य देखने के लिए घर के दरवाजे खुल गए घर के जो दरवाजे हो सारे खुल गए ऐसा दूसरा प्रशन देखेंगे यह किताब किसकी है तो यह किताबे किसकी है मतलब यहाँ पर किताब की जगा पर क्या आ जाएगा किताबे उसके बाद देखेंगे कि दरवाजा खोल कर तुम अंदर आ सकत यहां पर हम देखेंगे कि यहां पर प्रश्刃 नहीं और देख लिए ना उसके बाद हम आगे बढ़ेंे कि वो खेत में फसल बो रहा है तो वो खेतों में फसले बो रहा है उससे मेरी बात अच्छी नहीं लगती तो उससे हमारी बात अच्छी नहीं लगती उसके बात देखेंगे मैंने कहानी की किताब खरी दी तो हमने कहानी की किताबे खरी दी उसके बात यह पैंसिल अच्छी है तो यह पैंसिले अच्छी है चलो हम प्रशन नबर चार देखेंगे रेकांके सब्दों को लिंक बदल कर वाक्यों फिर से लिखें किसी एक विफाग आपको लिखना पड़ेगा और यह जो है वो चार मारका रहेगा चलो हम सबसे पहले देखेंगे अब विफाग रुक्स के नीचे युवक खड़ा था तो उनका हम उतर देखें तो रुक्स के नीचे यूती खड़ी थी मतलब जो यूवक है उनकी जगा पर हम क्या लेखेंग के पंडित हमको मिलने के लिए घर आये थे मिलने के लिए आया था मतलब कहा पर आया था घर आया थे तो ऐसा हमको लिखना है मतलब यहां पर हम घर लिखेंगे के पंडित हमको मिलने के लिए घर आया था यहां पर घर मैंने लिखा है आप लिख ले ना उसके बाद हम लिख देखेंगे कि हिंद के महान समराट को कौन नहीं जानता तो यह थोड़ा आठपटा था इसलिए हमें लिखा कि हिंद के महान समराजी को कौन नहीं जानता वो अपने आप लिख सकते हों यह हमारे गाउं की डॉक्टर नहीं है तो हम लिखेंगे यह हमारे गाउं का डॉक्टर है उसके बाद हम देखेंगे मालिन सुन्दर मालाई बनाती है मालिन सुन्दर मालाई बनाती है तो उनका हम उतर देखेंगे तो माली सुन्दर मालाई बनाता है जो मालिन तो मालिन की जगा पर माली आ जाएगा ओके दूसरा प्रश्ण देखेंगे सेठने नोकर को बुलाया तो सेठने नोकरानी को बुलाया उसकी सास बड़ी भाग्यवान है तो उसका ससुर बड़ा भाग्यवान है जोता प्रश्ण तुम किस स्कुल की सात्रा हो तो हम लिखेंगे तुम किस स्कुल के सात्रा हो को देखेंगे हमारी अध्यापिका बहुत अच्छा पढ़ाती है, तो हमारे अध्यापक बहुत अच्छा पढ़ाता है, साध्वी को बिक्सा देना हमारा धर्म है, हमें सन्यासी से मिलकर खुशी हुई, जो सन्यासीनी से, इस मुलके ठाकुर को कौन नहीं पहचानता, ठाकुराइन आयेंगा यहाँ पर, यहाँ पर ठाकुर था, तो ठाकुर की जगा पर क्या हो जाएगा, ठाकुराइन, उसके बाद देखेंगे, उसके बाद जंगल में बाग गुर्रा रहा था, तो जंगल में बागीन गुर्रा रही थी, ठाक है, वहाँ पर क्या जाएगा, थी, और बाग की जगा पर क्या जाएगा, बागीन, हमारी पडोसी हमें दूद देती है तो हमारा पडोसी हमें दूद देता है उसके बाद मजदूर थेला उठा कर जा रहा है तो मजदूर थेली उठा कर जा रही थी मजदूरनी मजदूर की जगा पर क्या आ जाएगा मजदूरनी थेली उठा कर जा रही थी उसके बाद हम देखेंगे कवी की रचना पढ़कर मजा आ गया तो कवी अत्री की रचना पढ़कर मजा आ गई उसके बाद भगवान को याद करने के कारिय की सुरुवात कीजिए उकी उसको हम उनका देखेंगे तो देवी को याद करके कारे की सुरुवात कीजिए तो यहां भगवान है तो हम क्या लिखेंगे देवी तिसरा प्रश्न इस विद्वा को साहेता कीजिए तो उनका उतर आएगा इस विधूर को साहेता कीजिए मतलब जो विद्वा है उनकी जगापर हम वितूर लिखेंगे उसके बाद स्रीमान आप यहां बेठिये तो स्रीमती आप यहां बेठिये ओके स्रीमान की जगापर क्या आजाएगा स्रीमती ऐसा हम लिखेंगे उसके बाद हम प्रस्ट नबर पांच देखे तो यहाँ पर लिखा है कि इनके आधर पर कहाने लिखे एवं योग्य सिर्षक भी दीजिए मतलब आपके यहाँ पर जो मुद्दे दे गए है उनके आधर पर आपको एक कहानी बनाने है और कहानी बनाने के बाद उनका एक सिर्षक भी देना है किसी एक काई काम करना है तो एक दम आसान है हमारा वीडियो बहुत लंबा न हो जाए इसलिए हमने यह नहीं किया है अगले बार आ जाएगा तो हम यह चरूर करेंगे विद्यार्ति मित्रों आपको यह वीडियो बहुत अच्छा लगा हो जो अच्छा लगा हो तो आप लाइक करें, सेरी करो, सब्सक्राइब करें जिसके वज़े से आपको यह वीडियो की नोटिफिशन आपको मिलते रहें जय हिंद